अम्बेटकर वादी पत्रकारिता को आगे बढ़ाएं। अपना खुद का नेशनल बहुजन मीडिया खड़ा करने के लिए दश्शूद्र की आर्थिक मदद करें। आप स्क्रीन पर दिये गए अकाउन नंबर में सीधे अपनी आर्थिक मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा यूपी आई, पेटियम, फोन पे और गूगल पे के जरिये भी आप हमारी मदद कर सकते हैं। आपकी ये छोटी सी मदद एक बड़े मिशन को कामियाब बनाने में अहम भूमी का निभाएगी। जैभीन! सिक्षा के बारे में बाबा साब डुक्टरम बीट करने कहा था, जो सिक्षा आदमी को योग गयना बनाए, उसे समानता और नैतिकता ना सिखाए, वो सच्ची सिक्षा नहीं है। सच्ची सिक्षा मानवता को पालती है, गुजारे के लिए साधनुत्मन करती है और ज्ञान बढ़ाती है, सच्ची सिक्षा ही समाज को जिन्दा रखती है। जैभीन मैं हूँ सुमिचोहान और आप देख रहे हैं दशूद्र। देश में नई सिक्षा नीती लाग हो गई है। चोतिस साल बाद देश की सिक्षा नीती में कुछ बदला हुआ है। लेकिन ये नई सिक्षा नीती बहुजनों के लिए कितनी फाइदे मन्द है। इस New Education Policy से दलितों, आदिवासियों और पिछडों के बच्चों का क्या नुकसान होगा। बोजन समाज के नजरिये से इस सिक्षा नीती का विशलेशन करेंगे। लेकिन उससे पहले आप ये समझ लीजिए कि आखिर नई सिक्षा नीती में क्या कुछ नया है। नई सिक्षा नीती में पाचवी क्लास तक मात्र भाशा या स्थानिय भाशा में पढ़ाई का माध्यम रखने की बात कही गई है। स्कूल पाठ्यकरम के 10 प्लस 2 धाचे की जगे 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 का नया सिस्टम लागू किया जाएगा। तीन से छे साल के बच्चों को स्कूली पाठ्यकरम के तहत लाने का प्रावधान है। छटी क्लास से वोकेशनल कोर्स शुरू किया जाएगे। हायर एडुकेशन में मल्टिपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू किया जाएगा। यानि डिग्री चार साल की होगी, एक साल पढ़ाई करके छोडने पर सर्टिफिकेट, सेकेंड यर में छोडने पर डिपलोमा, तीसरे साल के बाद छोडने पर डिग्री जिसकी मानेता कम होगी और चार साल पूरे करने पर मुकमल डिग्री दी जाएगी। मानम संसादन विकास मंत्राले का नाम बदल कर सिक्षा मंत्राले कर दिया गया है। GDP का 6% सिक्षा में लगाने का लक्षा रखा गया है। अब में के बाद सीधे PhD में दाखिला लिया जा सकेगा। पहली निजर में 108 पन्नों की ये नई सिक्षानीती बहुत अच्छी लगती है। एकदम गुलाब के फूल के गुलदस्ते की तरह है, जो खूबसूरत है और खुशबुदार भी है। लेकिन गुलाब के इस गुलदस्ते को आप जहां से पकड़ते हैं, वहां नुकीले कांटे हैं, जो आपके हातों में चुभेंगे और आपको दर्द पोचाएंगे। खास कर बहुजन समाज के लिए ये गुलदस्ता कांटो भरा है, जिसे अच्छे अच्छे शब्दों से सजा दिया गया है। उसको तुरंत स्कूली सिक्षा मिल जाएगा, जो जैसी सिक्षा पाना चाहेगा, वैसे सिक्षा पाएगा, यह दावा, यह नई सिक्षा नीती का 108 पन्ने का यह पूरा दस्तावेज हमारे सामने रखता है। पहले जो बच्चा 6 साल की उमर में स्कूली सिक्षा से जुड़ता था, अब उसे 3 साल की उमर में ही जोडने की बात कही गई है। सरकारी सिस्टम में उसे पहले 3 साल के लिए आंगन बाडी से जोड़ा जाएगा। पहले बात तो यह कि इसमें कुछ भी नया नहीं है। ग्रामीन भारत में पहले से ही आंगन बाडी चालू है। लेकिन बुनियादी सवाल यह है कि प्राइवेट स्कूलों में यही काम LKG और UKG जैसी क्लास के तोर पर जारी रहेगा। यानि गरीब दलित आदिवासी और पिछड़े समाज का बच्चा आंगन बाडी में पंजीरी और बिस्किट खाकर खुश हो जाएगा। तो अमीरों और सवरनों के बच्चे प्राइवेट स्कूल में तेजी से ज्यान हासिल करेंगे। प्राइवेट स्कूल पहले की तरह अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाते रहेंगे। जब प्राइवेट स्कूल के बच्चे अंग्रेजी माध्यम से पढ़ कर मैदान में उतरेंगे तो क्या सरकारी स्कूल का बच्चा उनसे मुकाबला कर पाएगा। क्वान्मेंट स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा शुरू से ही इंग्लिस मेडियम में जाएगा। एक तरफ अंग्रेजी मीडियम में पढ़ने वाला क्वान्मेंट स्कूल का बच्चा होगा। और दूसरी तरफ यह जो आपके पांच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार वाली कैटेगरी का बच्चा होगा। जिस पर अंग्रेजी नहीं आएगी। ध्यान रखिएगा अंग्रेजी भाषा किसी बस्तर पर सीखी जाती है और हम तो इसके इमाईती हैं। यह सही है कि शेत्रिय भाषाओं को बढ़ावा मिलना चाहिए। लेकिन यह भी सच है कि हिंदी या फ्रिस्थानिय भाषाएं मार्केट ओरियेंटेड यानि बाजार की भाषा नहीं है। हिंदी में आप अच्छी-ची कवीता और उपन्यास लिख सकते हैं लेकिन क्या आप इंजीनिरिंग की पढ़ाई हिंदी में कर सकते हैं? क्या भोजपुरी में विज्ञान पढ़ा सकते हैं? और अगर पढ़ा भी दिया तो क्या वो बच्चा देश के बाकी बच्चों और दुनिया के बच्चों से मुकाबला कर पाएगा? बाबा साहब डुक्टरा मबेटकर एक महान सिक्षा विद भी थे उन्होंने सिधार्थ कॉलेज और मिलिंद कॉलेज जैसे सिक्षन संस्थान बनाए लेकिन उन्होंने पढ़ाई का माद्यम अंग्रेजी ही रखा बाबा स इस देश में सबसे ज्यादा अमीर सवरण है और वो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में अंग्रेजी मीडियम में पढ़ाते हैं नई सिक्षा नीती में भी यही जारी रहेगा तो ऐसे में सवाल उठता है कि सिर्फ सरकारी स्कूल के बच्चों को ही स्थानिय भा पढ़ा कर उनका दाइरा कम करने की कोशिश तो नहीं हो रही मेरा मानना है कि बहुजन समाज को अपने बच्चों को अंग्रेजी माध्यम में ही पढ़ाना चाहिए ताकि वो दुनिया भर में अपने रास्ते बना सकें भारत में जातिवाद उनके रास्ते में हमेशा रोड भी ले सकेंगे लेकिन स्कूली सिख्षा में वोकेशनल कोर्स के नाम पर सरकारी स्कूल के बच्चों को कारपेंटर, इलेक्ट्रिशन, बाल काटना, साइकल ठीक करना, माली और कुमार के साथ मिलकर बरतन बनाने जैसे कोर्स करा जाएंगे पहली नजर में ये सब सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन यहां भी एक बड़ी चिंता उभर कर सामने आती है इस प्रावधान के बारे में हमारी बड़ी चिंता ये है कि कोशल विकास के नाम पर सरकारी स्कूल के गरीब दलित और आदिवासी बच्चों को छोटे मुटे काम सिखाये जाएंगे इससे होगा ये कि वो बच्चे या तो इसी काम को अपनाने के बारे में सोचेंगे या फिर इन कामों के अलावा वो कोई बड़ा सपना नहीं देख पाएंगे जबकि दूसरी तरफ प्राइवेट स्कूल के सवर्ण बच्चे, सिविल सर्विसेज, IIT, IAM या फिर विदेसी युनिवरसिटी में पढ़ाई के तयारी कर रहे होंगे साथ ही माली बड़ई या कुमार के काम को सिखाना एक तरह से जातिगत पेशे को बढ़ावा देना भी है उसको वहीं वाइफर गेट कर दिया, कैसे वो अपने स्किल को जो पारिवारी के स्किल में लिया है, जो उसको प्रिष्ट भूमी पारिवार में मिली है, उसको एक्स्क्लूट करके, कैसे बड़ी चीवों को सीख सकता, इसके तो औसर खतम होगे स्कूली सक्षा में नई सिक्षा नीती में एक समस्चा ये भी है, कि छोटे स्कूल, जहां कम छात्रिया टीचर हैं, उन्हें बंद कर दिया जाएगा यूड़ाइज के आंकडों के मताबिक भरत में फिलाल एक लाग पाँच हजार स्कूल ऐसे हैं, जिनमें सिर्फ एक टीचर है 28 फीसदी प्राइमरी स्कूल और करीब 15 फीसदी उच्छतर प्रात्मिक स्कूलों में 30 से भी कम बच्चे हैं लेकिन नई नीती के मताबिक या तो इन स्कूलों को बंद कर दिया जाएगा, या फिर इने दूसरे बड़े स्कूलों के साथ मर्ज कर दिया जाएगा नई नीती के मताबिक हर जिले में एक मेगा स्कूल बनाया जाएगा ऐसे में अगर बच्चों के आसपास का स्कूल बंद हो गया तो उनके लिए घर से दूर वाले स्कूल में जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा खासकर लड़कियों के लिए तो सिक्षा हासिल करना कठिन बन जाएगा दूर दराज के इलाके में यही छोटे-छोटे स्कूल बच्चों की सिक्षा का सहारा होते हैं इसके बारे में भी डर है कि यह जो 25% सीट EWS के लिए रिजर्व की गई थी उसके बारे में चुप्पी है ड्राफ्ट तो इसके बारे में कहता था कुछ गवबढ़ है अब चुप्पी साध नहीं गई है बहुजनेतों से जुड़े ऐसे कई सवाल हैं जिनका इस नेती में साफ सब जवाब नहीं दिया गया है इसी तरह स्कूली सिक्षा में ड्रोप आउट रेशो यानि ऐसे बच्चे जो बीच में ही पढ़ाई छोड़ देते हैं उन्हें वापस लाने का जिक्र तो किया गया है लेकिन उस पर कोई ब्लूप्रिंट नजर नहीं आता Unified District Information System of Education के सर्वे के मताबिक साल 2017-18 में 21.8 फीसदी दलित बच्चे ऐसे थे जिन्होंने दसवी क्लास पास करने से पहले ही पढ़ाई छोड़ दी थी वहीं अनुसूचित जन्जाती के 22.3 फीसदी बच्चे दसवी क्लास तक पहुची नहीं पाते ऐसे में इन दलित आदिवासी छात्रों को मुख्य धरा में कैसे वापस जोड़ा जाएगा इसके बारे में कोई पुक्ता इंतजाम नहीं किये गए है एक बड़ी चिंता की बात ये भी है कि नई सिक्षा नीती में कहीं भी आरक्षण शब्द का जिक्र तक नहीं है SCST और OBC के प्रतनी दित्व को पक्का करने वाली आरक्षण व्यवस्था के बारे में नई सिक्षा नीती मौन है अब बात उच्षा की करते हैं उच्षा में Multiple Entry और Exit System लागू किया जाएगा बीच में पढ़ाई छोड़ने के बाद Certificate या Diploma दिया जाएगा ये अच्छी बात है कि Dropouts बच्चों के पास अपनी पढ़ाई का कोई ना कोई दर्स्ताविज होगा लेकिन क्या आपने ऐसा सिस्टम बनाया है कि अगर कोई बच्चा बारवी के बाद Graduation के पहले या दूसरे साल में Certificate या Diploma लेकर पढ़ाई छोड़ देता है तो क्या वो उसके आधार पर नोकरी के लिए अपलाई कर सकता है जिन सरकारी नोकरियों में graduate होना ज़रूरी है उनमें तो ऐसे चातर अपलाई ही नहीं कर सकते तो इस Certificate या Diploma का क्या मतलब है अगर आप इसे मानेता दे रही हैं तो उन्हें नोकरी देने का इंतिजाम भी तो करिए प्राइवेट कंपनिया तो वैसे भी Income Value वाले Certificate या Diploma Holders को नोकरिया नहीं देने वाली World Trade Organization और General Agreement उन Trades and Services के दबाव में बनी इस नई सिक्षा नीती में शिक्षा के बाजारी करण पर बहुत जोर दिया गया है नई सरकारी उनिवर्सिटीज बनाने की जगए प्राइवेट उनिवर्सिटीज के और देखा जा रहा है लेकिन सिक्षा के बाजारी करण का मतलब है सिक्षा का महंगा होना प्राइवेट कोलेज या उनिवर्सिटीज लाखो रुपे में डिग्री देंगे जिसका मतलब है कि गरीब और वंची तबके के लिए पढ़ाई लिखाई दुस्वार हो जाएगी नई एजुकेशन पॉलिसी में विश्व विधालियों और रास्टे सिक्षन संस्थानों के लिए ग्रेड़ेड अटोनमी लागू किया जाएगा academic administrative और financial autonomy दी जाएगी संस्थानों को A, B और C केटेगरी में बाटा जाएगा इससे आसान भाषा में समझ ये पहली केटेगरी के संस्थानों को ये हक होगा कि वो अपने यहां किस course को पढ़ाएंगे उसका कैसा स्वरूप होगा ये सब दैकर पाएंगे दूसरा उनके पास ये हक होगा कि वो अपने संस्थान को कैसे चलाएंगे कैसे भरतिया करेंगे प्रमोशन कैसे करेंगे किस professor को कब निकालेंगे और प्रशासन संबंधी फैसले लेने का सारा हक उनके पास होगा और तीसरे नंबर पर आर्थिक स्वायतिता होगी जिसका मतलब है ऐसे संस्थान अपना खर्च निकालने के लिए खुद पैसे जुटाएंगे और इसके लिए वो फीस को जितना चाहें उतना बढ़ा सकते हैं आपको अजीब लग सकता है मैं अभी समझाओंगा कैसे वर्ण व्यवस्ता आप उच्छ सक्षा में लावू कर दी गई है और इस वर्ण व्यवस्ता में जिसकी जिब में पैसा जादा है जो अपर काश्ट, अपर क्लास, पूरुष, शहरी लोग है उस तब के लिए आपने एक ग्रेड इंस्टिटूशन बनाने के ख्वाप दिखाएं और जो सी ग्रेड के इंस्टिटूशन है आगे मैं उच्छ सिक्षा में और आकड़े दे रहा हूं कि उनको बंद करने के लिए कहा गया है वो सारे इंस्टिटूट बंद किये जाएंगे तो ये जो सौ ग्लोबल उनिवर्सिटीज के शाखाएं खोली जाएंगे वो किसके लिए हैं साथ ही उत सिक्षा में FDI यानि विदेशे निवेश का रास्ता खोल दिया गया है अब विदेशी उनिवर्सिटीज हमारे यहां अपनी शाखाएं खोल सकती हैं लेकिन ऐसी प्राइवेट उनिवर्सिटीज में ना ही आरक्षन लागू होगा और ना ही आरतिक रूप से कमजोर तबकों के लिए सीटे आरक्षित होंगी खुल मिलाकर शिक्षा को एक लगजरी बना दिया जाएगा जिसके पास पैसा होगा वो पढ़ ले जो अफोर्ड नहीं कर सकता वो ना पढ़े शिक्षा का जो कमर्शिलाइजेशन को रहा है उसके बारे में हम लोगों के शोर मचाने के बाद एक पैरा तो डाल दिया गया है लेकिन दरसल कमर्शिलाइजेशन को रोखने की कोई व्यवस्था नहीं है और दूर दूसरा फॉरेन उनिवरस्टीज के लिए रास्ता पहले से भी जादा खोल दिया गया है जिसका मतलब है कमर्शिलाइजेशन और प्राइजेशन बढ़े है इस नई सिक्षा नीती में दो तरह की सिक्षा देने की बात की गई है एक उन लोगों के लिए क्लासरूम टीचिंग जिनकी स्कूल या कोलेज तक पहुंच है दूसरी तरफ उन बच्चों के लिए ओनलाइन क्लास होंगी जो दूर दराज के इलाकों में रहते हैं और स्कूल या कोलेज तक आना उनके लिए आसान नहीं है लेकिन क्या दलित और वंचित समाज का बच्चा ऐसी ओनलाइन क्लास के लिए तयार है? हिमाचल प्रदेश के पालगपुर में रहने वाले कुलदीब को अपने बच्चों के ओनलाइन क्लास के लिए स्मार्टफोन खरीदने के लिए 6,000 रुपए में अपनी गाएं बेचनी पड़ी थी फिलाल भारत में 27 फीसदी अनुसूचित जाती और 27 फीसदी अनुसूचित जन जाती के लोग गरीबी रिखा से नीचे जिवनियापन कर रहे हैं ऐसे में ये गरीब लोग उनलाइन क्लास में कैसे शामिल होंगे और अगर नहीं तो इसके इंतजाम की जानकारी नई एजुकेशन पॉलिसी में नहीं दी गई है इस नई सिक्षान नीती में विरोधवास भी बहुत हैं एक तरफ सरकार इन्रोल्मेंट रेशो को 50 पीसदी तक ले जाने की बात कहती है तो दूसरी तरफ करीब एक लास से ज्यादा छोटे स्कूल बंद करने की तयारी है 40,000 से ज़्यादा डिग्री कॉलेज भी बंद होंगे तो वही 15,000 डिग्री कॉलेज C ग्रेड में मर्ज कर दिये जाएंगे ऐसी स्तिती में जब नए स्कूल कॉलेज ना बनाकर पुराने स्कूलों को बंद कर दिया जाएगा या फिर उन्हें मर्ज कर दिया जाएगा तो इन्रॉल्मेंट रेशो कैसे बढ़ेगा नई सिक्षा नीती में सेंट्रलाइजेशन पर भी जोर दिया गया है बोर्ड ओफ गवर्नर के जरिये युनिवर्सिटीज को चलाने की बात कही गई है डूटा यानी दिल्ली उनिवर्सिटी टीचर्स असोशेशन ने इस पर कहा है नई सिक्षा नीती बोर्ड ओफ गवर्नर को शक्तिय ट्रांसफर कर विश्वे विध्यालियों को तहसनेस कर देंगी नई एजुकेशन पॉलिसी में में के बाद एमफिल को खत्म कर दिया गया है अब आप सीधे पीएजडी मेडमिशन ले सकेंगे लेकिन यहां आपको ये समझने की जरूरत है कि युनिवर्सिटीज में जितनी सीट मे की होती है उतनी पीएजडी की नहीं होती ऐसे में बहुत सारे चात्र जिनें पीएजडी में एडमिशन नहीं मिल पाता था वो एमफिल के जरी अपना रिसर्च शुरू कर देते थे लेकिन अब उनके लिए मोग के कम हो जाएंगे इसलिए New Education Policy को New Exclusion Policy कहा जा रहा है इस सिक्षा नीती से बहुत सारे बच्चे सिक्षा से वन्चित रह जाएंगे ऐसी सिति में इस नई सिक्षा नीती पर संसद में बहस होनी चाहिए उसमें जरूरी बदलाव किये जाने चाहिए ताकि बहुजन समाज के बच्चों की हक मारी होने से बच जाए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इससे शेयर करें हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही हमारे फेस्बूक पेज को लाइक करें ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हमें फोलो करें जै भीएम